हालो इस्टूडेंट विल्कम टू फीबियार स्टडी बच्चों जैसा कि आप जानते हैं कि साम को साथ बज़े से हर दिन आप पढ़ते हैं कच्छा नौकी अंसी अर्टी गड़ित तो हम आपके सामने लेकर उपस्तित हैं आपका नेक्स्ट कुश्चन देखिए हमने कल तो क पर दिया था कुश्चन नंबर पांच तक फाइट नंबर तक कर लिया था बहुत से बच्चे जूड़े थे देखे भी थे लेकिन उसमें कुश्चन नंबर सीकेंड चूट रहा था कुछ बच्चों के कमेंट आ रहे थे कि सर फिर से इसको बता दीजिए जो मतलब होमर के छोड़ा गया था तो हम आज इसको फिर से आपके लिए लेकर आएं करवा दे रहें चलो ध्यान से कुश्चन आप लोग देखेंगे बहुत से बच्चे जुड़े उनके नाम में बाद में बोलूँगा लेकिन पहले आप कलास देखो तब देखिए क्या है कि A B C D A चतुर आगे कहता है जिसमें या जिसमें है वो जिसमें A B B C के बराबर है क्या है जिसमें A B B C के बराबर है जी पंकर जी बिलकुल एकदम राइट टाइम क्लास होती हर दिन मतलब 17 वज़े से ही होती है किरन मौर्या जी बलकुल हाँ इसके आगे जो होगा न वो next class में आपका 7.2 होगा आप लोग ज़्यादा ध्यान दीजिए पढ़ाई फे comment फे कम ठीक है और आप लोग देखोगे आपका comment अक्सर reply नीचे लिख करके मिल रहा होगा पीले color में आ रहा होगा नीचे से है ना चलो तो आगे सवाल पर चलते हैं करा जिसमें a b b c के बराबर है सवाल में देखो a b मतलब यह बूजा जो है a b वो b c के बराबर है यह b c ठीक है अब ध्यान दो इसमें आगे क्या होता है ो आप लोग समझेने की कोशिच करो कुश्चन में थ्वड़ा सा करक्ष्ण करो अप लोग स्वाल थ्वरा सा गलत लिखा दा a cbc के बराबर है बाबू कौन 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 किस के बराबर है ب c vacation आहिँट क्या कहता है कै रहा कि कौन d ap CVA के बराबर है कौन सा कौन ध्यान से देखो एंगल DAV DAV फिर से देखो DAV मतलब यह आला तिर्भुजू है इसमें यह कौन कह रहा है किसके बराबर है CVA त्यान से देखो CVA मतलब इसके बराबर है एक परकार सी समझ लो यह कौन इस कौन के बराबर है पहले सवाल समझ लोगे तो समझ में आएगा नहीं तो समझ में नहीं आएगा और जो बच्चे कांसेप्ट नहीं सीखें जैसे संगत कौन क्या होता है जिसे कर्सपांडिंग बोलते हैं कांतर कोंड क्या होता अल्टरनेट एंगल वो इंट्रोडक्शन वाला वीडियो जरूर देखें कमेंट करके बताएं उनको मिल जाएगा यह समझ में नहीं आएगा हां आगे देखो करा कि सिद्ध कीजिए इसमें तीन चीज़ें करना है पहले तो यह प्रूब क बच्चा बी ए कि दोनों की चीड लिखाए क्या एड़ीज्य और बीएए और इंपर नहीं कूए जैए देखो मैं कुछेंटर्ण एक बार मिला ले रहा हूं कुछ अलग लिखाए क्या अग्या ABD है भाई साहब क्या है डी है देखो कुईस्चन पता नहीं है कैसे अतलब मुझे मिल गया ABD अब देखो ABD यानि यह जो तिर्बूजा उपर वाला यह किसके कैंगुरियंस है नीचे वाले की आप समझने की कोशिस करिए ठीक है देखो एक बार आप लोग फिगर फिर से देख लो क्या कहरा कि ABD हमें सरवांगसम सिद्ध करना है BAC की एक बार फिर से देख लो फिगर देखो ABD मतलब यह फिगर जो उपर बन रहा है एक बार मैं लाइन दोड़ा देता हूं देखो AB और यह D यह जहां जहां हमारी पैंच जा रही है यह इस फिगर को कहरा कि कांगुरियंस सिद्ध करो किसके ABAC के, अब BAC कहा है बी AAC, मतलब यह तिर्भुज इधर वाजा अब आपको समझ में आया होगा मैं यह ने क्या किया इनको दुबारा फेक बार रिपीट कर दिया तो आपको समझ में आगया होगा कि यह तिर्भुज इस तिरभूज के kangurion सिध करना है और ये भी बताना है कि B, D जो है वो A, C के बराबर है ये सिध करके दिखाना है ये भूजा B, D ये A, C के बराबर है यानि ये लंबी वाली भूजा इसके बराबर है तो सिंपल सी बात है अगर हम दोनों को kangurion सिध कर देंगे तो भूजा तो बराबर इटूमेटिक हो जाएगी क्यूं? क्यूंकि जो kangurion triangle होते हैं उनकी corresponding है गल हमें सब बराबर होती है यानि हिंदी में बोले तो सरबांगसम तिरभूज की संगत भूजाए बराबर होती है तो पहले तो इनको सरबांगसम सिध कर लो बस इतनी सी बात है बच्चा चलो लिखो तिरभूज A, B, D में A, B, D में इस तरह साइट से हम क्या करेंगे solution करेंगे लिखो तिरभूज A, B, D में देखो A, B, D में हमें क्या-क्या दिया ध्यान दो A, B, D में इसमें देखो सबसे पहले जो दिया है question में करा A, B, B, C के बराबर है A, D, B, C के बराबर है बच्चा लिखो A, D, B, C breakout में लिखो दिया है Hindi में, English में लिखो given और चीज दिया है उका दिया है ये लिखो कौण D, A, B equal angle C, B, A भाई, कौण D, A, B बराबर कौण C, B, A कौण बोलो angle बोलो मतलब इक है न आगे देखो और क्या दिया है आगे एक चीज ये है बच्चा कि हम A, B, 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 A कर सकते हैं कौण सा A, B, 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 A वो काहे कर सकते हो काहे कर सकते हो भाई क्यूँ इफ लिए कर सकते हैं क्योंकि जो A, B, D है उसमें भी देखो A, B, U, J हो रहा है और जो B, A, C है उसमें भी A, B, U, J हो रहा है दोनों यूज हो रहा न बच्चा तो आप इसे लिख सकते हो A, B, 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 A A, B, B, A क्यों रिजन लिख दो ब्रेकर्ट में कॉमन है दोनों में क्या है कॉमन है कॉमन की हिंदी बड़ी खतरनाक है इसे उबहनिष्ट बोलते है ठीक है इतना हो गया बस हो गया यार सबसे आसान सवाल था ये क्यों देखो आपको मिल गया ये दोनों भुजा बराबर है पहले से ही दिया है कॉन एक बराबर था पहले से ही दिया था एक भुजा मैंने बराबर सिद्ध कर दिया क्योंकि कॉमन थी अब ये क्या हुआ भुजा कॉन भुजा इसे लिखोगे आता हाँ तिर्भुज A, V, D ग्रेश चिन लगा दोगे ग्रेश का वह ये थोड़ा सा अच्छा से बना लो ग्रेश का चिन जो है थोड़ा सा मुझसे गंदा बन गया है देखो ये ऐसे ऐसे दो लाइन कीचोंगे ये कैसे ठीक है V, A, C सिद्ध हो गया कोई टरमें लिख दो सब्सक्राइब यहां काता है कि असले की सांटा इसे फ nut Jamie एक एक जड़ें दो सबस्कार्ज बहुत है और क्वेडेट में सबस्क्राइब ने ना बिल्कुल आप सभी के कमेंट आरे में देख पा रहा हूं लेकिन आप पढ़ाई प्रिद्यान दो भाई इसलिए मैं किसी का नाम नहीं बोल पा रहा हूं भी मैं आपको नंबर दे दूँगा आप उस पर संपर करना चलिए नेक्ट पेज हमारा रेडी है दूसरा हमें सिद्ध करना है कि बीडी बराबर एसी है तो इसे लिख लो इसमें कुछ करना ही नहीं सिकेंड वाला लिखो बीडी इक्वाल एसी का है लिखो बाई सीपी सीटी सीपी सीटी पढ़ाया था ना भई सीपी सीटी क्या है सरवांग्सम तिर्भूज की संगत बुजाएं बराबर होती है हिंदी में लिखलो अगर हमारा तिर्भूज यह तिर्भूज बी एसी मतलब इसके सरवांग्सम है तो इसकी जो बुजा है यह common है दोनों में इस मुझा से क्या हुआ हमारा जुए कांगुरेट बन गया हमने अभी प्रूब करके दिखा दिया और अगर दोनों सरवांग सम हैं तो इनकी जो कर्रस्वांडिंग साइड होती है संगत भूजाएं वह बराबर होती है इसलिए बराबर हो गया अगला कह रहा कि इसको क्या करना है इन दोनों को भी बराबर करना है का हाँ बी एसी इन दोनों को क्या करना है सिद्ध करना है बराबर ना मतलब ए बीडी ए बीडी ये कौन भी और बी एसी ये कौन भी बराबर करना है हाँ बी एसी मतलब ये कौन और ये कौन भाय यह क्या है संगत कौन है यार लिख दोना इसको भी लिखो तीसरा अंगल A V D equal ngom galaxy अलिको कोई स्थे में लिखो भईए इस यूचा बता दिया आपको जो मैं पढ़रक्संस पर पढ़ा था इस टर्टिंग उसमें संगत कोंड बराबर होते हैं कि कुश्चन नमबर 4 हम सुरू करेंगे तीन नमबर आपने कल पढ़ लिया था चौधा देखो कुश्चन क्या कहता है ध्यान से question आप लोग पढ़िए आपके पास किताब दी गई है कि नहीं पहले यह बताओ बच्छे तो सभी बच्चों के पास किताबें होंगी ना NCRT वाली नहीं है तो बताओ कि नहीं है चार नंबर कराएं ना चलो तो चार नंबर का यह देखो यह क्या कहता है और कि फैले पंड़ों को कि आप सभी पढ़ेंगे का का यल और यम यह आयल और यह उन्य फाीक है यह दोनों क्या है वहां यह率 रह यल और यह ऊंदिजिए ठीप प्लकी स if एक यूग मों इसको पर्तिछेदित करता है यानि यल और यम का जो समानतर रेखाएं हैं दोनों उनको पी और क्यू का एक यूग मतलब एक जोड़ा इनको क्या कर रहा है पर्तिछेदित कर रहा है ठीक है क्या कर रहा है पर्तिछेदित कर रहा है आसीज कुमार पाल संडे को सण्डे को नहीं होता है सटवर्डे को पढ़ाया था सटवर्डे को पढ़ाया था संडे को नहीं पढ़ाoundा तो समझ गए धू है ये यल-ःयम दो समांथार रहा ये जिनको प्यeszंट करता है यह प्रतिचेद करता है वह सवह अरो अगसे OF मतलब होता है सम्दुभाजित ठीक है इंटरसेक्ट बोलेंगे ना इसको आगे देखो क्या कह रहा है आगे कह रहा कि दिखाईए मतलब दर्स आईए यानि सिद्ध कीजिए कि तिर्भूज तिर्भूज A, B, C, C, D, A दोनों सरवांगसम हैं तिर्भूज A, B, C और C, D, A दोनों सरवांगसम हैं तो भाईया इसमें से एक लाइन आई है यह ऐसे बन रहा है ठीक है और बच्चा यहां पर D लिखा है तो देखो अब पूरी कहानी क्या होती है द्यान से समझो यह जो C ल और यह भी यहां है यहां आप समझने की कोसिस करिए यहां पर ट्रेंगल बन रहा है ना ट्रेंगल बन रहा है ठीक है अब देखो कोसिस करो समझने की चुकि यह बहुत आसान नहीं है हाँ बहुत मुश्किल भी नहीं है अगर आप ट्राई करोगे तो सिंपल सा है आ कह रहा कि दो समांतर रेखाय दी गई है एक रेखा का नाम यल है दूसरी रेखा का नाम क्या है यन है एक का यल है दूसरे का यम है और इन दोनों रेखाओं को एक रेखा का यूगमु पी और क्यू ये दोनों क्या कर रहा है इनको परतिछे दित कर रहा है तो कहरा सिद्र कीजिए तिरभूज A B C यानि A B और C यह जो तिरभूज बन रहा है ठीक है यह A B C C D A के क्या है सरवांगसम है का इंगुरियंस है समझ में ना आया ना समझ में भाईया मिस्टर मनोजी पहले सुरू से पढ़ोगे कि डारेक्ट आसमान चले जाओगे अरे पहले सुरू से पढ़ो यार हां चलो तो क्या करोगे आप लिखो तिरभूज A B C और C D A में A B C और C D A में यहां साइड से हम लोग हाल करेंगे question आपके book में है question देखो लिखो तिरभूज A B C और तिरभूज C D A में English Medium आखेंगे इन ट्राइंगल ABC and CDA ठीक है इसमें देखो क्या दिया है आपको दिख रहा है बच्चा वो क्या दिया है D.A.C. और B.C. ये बराबर है कौन? D.C.A. किसके बराबर है? D.A.C. की देखो D.A.C. यानि ये कौन जो है बच्चा दिख रहा ना ये कौण A किसके बराबर है ये BCA के BCA का मतलब जान रहे हो तुम लोग अरे यार ये BCA ये बोलो होगा की नहीं जो लोग alternate angle पढ़े हैं एक आंतर कोर पढ़े हैं उनको पता होगा पढ़े हो ना एक आंतर कौण कि नहीं पढ़े हो BCA क्या लिखोगे दूसरा वाला कौण BCA BCA कारण क्या है कोल्टरंग में लिखो alternate interior angle हिंदी में लिखोगे अंताहा आंतरिक कोण क्या लिखोगे अंताहा आंतरिक कोण English Medium आले लिख लेंगे alternate interior angle alternate interior angle ठीक है इन इंगली फिंदी दोनों में लिखोगा रहा हूँ अंताहा आंतरिक एक आंतर कोण English Medium आले लिखेंगे alternate interior angle ठीक है इसलिए बराबर है चूकि ये जो कोण बन रहा है जिसे मैंने आपको कहा था DAC क्या DAC और BCA ये दोनों एक आंतर कोण है अंताह एक आंतर कोण है इसलिए क्या बराबर है ये रिजन हो गया ठीक है बाई alternate interior angle बहुत अच्छे नीरेच कुमार English Medium वाले चात्र ऐसे लिख लेंगे क्योंकि English Medium वाले सब बच्चे समझदार होते हैं ज़्यादा लिखवाना नहीं पढ़ता है लेकिन उनको थोड़ा लिखवाना ज़्यादा पड़ता है चलो आगे चुकि हमें क्या करना भाई साहब तिरभूज ABC ABC और CD एक कुछ सरवांगसम सिद्ध करना है कैंगुरियंस करना है तो इसके लिए हमें कम से कम या तो हम दो कौण एक भूजा को बराबर दिखा दे या दो भूजा एक कौण बराबर दिखा दे या तीनों भूजाओं को बराबर दिखा दे भाई जो बच्चे इसका इंट्रोड़क्शन पार्ट नहीं देखे वो जरूर देख लें कि तिरभुज किन-किन दसाओं में सर्वांगसम होता है तो हम उन दसाओं को यहाँ पर बनाएंगे ला करके तभी तो सर्वांगसम सिद्ध कर पाएंगे न यार तभी तो कर पाएंगे न आप चलो आगे आगे देखो यहाँ पर आगे कौन सा है भाई और जो दो कॉंड बच रहे थे जो दो और कॉंड बच रहे थे वो क्या है ध्यान से देखो पहले ठीक है जो नहीं मिलेंगे बता देना चलो देखो BAC यानि ये कॉंड ये कॉंड जो A वाला है बच्चा और एक दूसरा कॉंड कौंसा DCA आप कह सकते हैं इसको क्या कह सकते हैं DCA मतलब ये वाला कॉंड भी आपस में बराबर होगा देखो बराबर क्यों होगा क्योंकि ये भी इंटीरियर एंगल है लिखो bac equal angle dca raison by alternate interior angle 사진 में लिखलो अंत्हा आंत्रीक कौ्ड जो उपर था वही वही रिजन है अंत्हा आंत्रीक एक आंत्र कौ्ड ये देखो हम पहुँच रहें काफी करीब करीब क्यों पहुँच रहें क्योंकि हमें सर्वांगसम सिद्ध करना है हमने दो कोड़ आपस में बराबर कर दिये सिर्फ एक बूजा और बराबर कर दें तिर्वुच सर्वांगसम सिद्ध हो गया हो गया ना सिद्ध हो गया ना भ देखिए कलास को कोई वीडियो छूटने न पाए ठीक है प्ले लिस्ट में सारा वीडियो उपलब्ध है जो बच्चे पीछे का नहीं देखे वो जरूर देख लें क्योंकि बच्चा अगर पीछे वाला पार्ट नहीं देखोगे तो यह समझ में नहीं आएगा इसलिए आप रेगुलर और सिस्टम से देखो बीछे के सारे पार्ट देखिए जो बच्चे इंट्रोडक्शन वाला नहीं देखिए उनको यह नहीं पता होगा यह अल्टरनेट इंटीरियर का होता है एक आंतर कूंड क्या होता है वो कर्सपांडिंग अंगल क्या होता है यह सब नहीं स यह हो गया, अच्छा एक चीज मुझे यह बताओ, एक चीज यह बताओ, जब हमने तिर भूज A, B, C लिया था और D, A, C लिया था, इसमें एक भूजा कामन है ना, कामन है ना बच्चा ये, बीच वाली भूजा देखो A, C, बोलो A, C भूजा दोनों में कामन है की नहीं, दो देखो क्यों कामन है, फिर से समझो, अगर तिर भूज A, B, C लोगए, तो इसको हम A, C पढ़ेंगे, अगर हम तिर भूज D, A, C लेंगे, तो इसको हम क्या पढ़ेंगे, या फिर D, C, A लेंगे, तो हम इसको C, A पढ़ेंगे, चाहे C, A पढ़ो, चाहे A, C पढ़ो, मतलब कोई श्ठक में लिखो बाई ए एस से आप कुछ लोग जो इंट्रोडक्शन पार्ट नहीं देखें उनों कहेंगे यह यह एस क्या है हां एस तो उनको समझे ना आएगा क्या है बच्चा एस का मतलब होता है एंगल एंगल साइड यानि कोण कोण और भुजा से कोण कोण और वाले नियम से यह दोनों तिरभूज एबी सी और सी डी ए सरवांगसम सिद्ध हो गए लिख लीजिए इसक्रीन साट ले लीजिए जो बच्चे इसको एप में देख रहे हैं वो बच्चे वीडियो को रोंक करके अच्छे से लिख लें जैसे एप में बहुत से साथी देख रहे हैं मुझे पता है उन्होंने फीवी डिपोजिट किया है बाकी जो बच्चे यूटूब पे डेमो देख वा रहे होंगे वो बिल्कुल फ्री में देख वा रहे होंगे तो कोई बात नहीं है आप कहाई से पढ़िए कैसे भी पढ़िए लेकिन कलास को पूरा देखिए ठीक है चलो रामफोल जी नहीं अभी साइंस नहीं ओनली मैत ऐसे यह कुश्चन हो गया आपका बच्चा हो गया ओके बेरी गुड है आप क्या करोगे तो इसकिन नमबर आपका यह वो गया फोर नमबर था क्विश्चन नमबर 5 पे हम लोग आगे बढ़ें क्विश्चन नमबर 5 पे आगे चलें यार आप लोग संख्या नहीं लेकर आ रहे हो भाई मतलब 25-30 लोग ही देखेंगे बस क्विश्चन फाइब जो है थोड़ा सा बड़ा है लेकिन मैं लगवाओंगा अगर आप लोग रुकोगे तब ठीक है समझ में आ रहा ना भाई सबको किरन मौरे जी आया समझ में मोनिका जैन पंकज सभी को आया ना समझ में चलिए हाई एक बात और समझ लो अगर ये साम को लाइब नहीं आपको प्रीमियर वीडियो भी मिलता है तब भी आप उसे पूरा देखा करिए क्योंकि सिखाया जाता बहुत भेहतर तरीके से ठीक है बिलकुल ठीक है बहुत अच्छे बेरी गूड़ बाई नीरज कुमार काफी जानते हैं आप आसीज कुमार पाल जी चलिए पाच्वा कुश्चन का मैं फिगर बनाऊंगा अब सभी बच्चे फिगर बनाऊंगे फिर मैं कुश्चन जिसका नाम मैं भी लिखूंगा नाम इसका लिख लो भाई ए और इसके ज़्यादा नाम लिखे ही नहीं गये हैं सिर्फ यहां पर लिखा गया बस तो कुछ भी आप लिख लो चाहिए ना लिखो एक तिर्भूज है इसको चलो मैं मान लेता हूं कि ABC है ठीक है वैसे आपके ब कौण A है उसको एक रेखा क्या कर रही है बिश्यक्ट करती है पतिछे सम्दूभाजित करती है इस रेखा का नाम यल है यह मैं अभी कोईस्चन उतार रहा हूं क्या है यह मैं सवाल उतार रहा हूं किताब से यह एक क्या है एक तिर्भूज है जिसका कौण A और को एक है आगे देखो क्या कहता है कि यहां पर एक बीच में बिंदू है जिसका नाम भी है और वी ये रेखा जो है मतलब इसकी बुझा एसी पर लंब है जहां पर पी लिखा है और यह उपर भी क्या है भाई साहब यहां से यह यहां पर भी क्या है देखो यह मैंने नाम इसलिए लिख नहीं रहा था ना ठीक है यहां पर भी लिख दोगे तो कुल दो जगा भी भी हो गड़ बड़ हो जाएगा यहां मालो चलो डी कुछ भी लिख लो अब समझने की कोशिस करो ध्यान दीजिए इतना दिया है ना आपकी किताब में यहाँ पर नाम नहीं लिखा होगा सीदी यह सीदी मैंने लिख दिया वैसे ही लिख लो जादा अच्छा रहेगा कुछ नाम रहेगा तो ठीक है यह ना लिखो तब भी कोई दिक्कत नहीं है चलो उसका कोई मतलब नहीं लगेगा अब हम कुश्चन पढ़ते हैं यह कुण नब्बे अंस का है इस पे से कुश्चन ध्यान से पढ़िए ठीक है कुश्चन ध्यान से पढ़िए और सुनिए जिन बच्चों के पास किताब नहीं है वो सभी NCRT किताब जरूर रखें खर गए क्या जित गए चल यह ठीक है अब ध्यान दो जिन बच्चों के पास किताब नहीं हो बच्चे क्या करेंगे किताब जरूर रखेंगे चलो आगे हम लोग बात करते हैं क्या है ध्यान दीजिए कहरा कि रेखा यल कोण A को सम्दुभाजित करती है question ध्यान से सुनिए रेखा यल कोण A को सम्दुभाजित करती है A को सम्दुभाजित करती है और B रेखा यल पर इस्थित कोई बिंदु है और B ये B आगे सुनो question क्या कहता है कह रहा कि B P और B Q कोण A की भुजाओं पर B से डाले गए लंब है B P और B और ये Q यहाँ पर क्या रहेगा Q ये Q समझो ध्यान से समझो B P और B Q ये कोण जो A है उसकी भुजाओं पर डाले गए क्या हैं लंब हैं तो कह रहा है कि सिद्ध कीजिए क्या क्या सिद्ध कीजिए पहला कह रहा है कि A P B और A Q B सरभांग सम हैं थीक है बात समझ में आ रही ना ब्रिज कांत मिसरा सूबा चलता बच्चा सूबा चलता दस वालों का चूप चाप पढ़ लो पढ़ना नहीं भाग जो यहां से ठीक है डिस्ट्रब मत करो कक्छा दस का सूबा चलता है तुम लोग रोज पूछते हो पढ़ते कभी नहीं कक्छाना वाले पढ़ते हैं तो आके उसी में डिश्टरफ करते हैं बस ठीक है तुम लोग की संक्या 25-30 बिने जुड़ती है आप चलो सुबा 8 बजे चल रही है पीवियर इस्टडी इलहाबाद चैनल पे चली थी इलहाबाद चैनल सब्सक्राइब करें कि नहीं दोनों च कर रही है कर रही है सम्दोभाजित कर रही है आगे कहता है गए लंब है B P और VQ कोण ए की भूजाओं पर बिंदू B से डाले गए लंब है यह परपेंडी कुलर है आगे देखो क्या कहता है पिर कह रहा कि सिद्ध करो ए पी वी सरवांसम है AQB के A P B सरवांसम है AQB के दोनों सबांसम सिद्ध करना है पर सिंपल साय जैसे पीछे वाला कर रहा है से इसको भी कर लोगे बच्चा चलो फटा फटा आप लोग लिखो जल्दी से जो भी दोनों तिर्भूज दिये गए हैं लिखो चल रहा है तो आप लोग जाना मत ठीक है जी किरन महर रहा है बिल्कुल बेरी गुड बहुत तो बी में है यहाँ पर हल लिखो लाइट चलिंदी अधिक निए ठीक चले आगे वफरिंग कर रहा था ना भी तक बाफरिंग कर रहा था थना यह ठीक हो गया न आप चालो ठीक है बिल्कुल फिल्कुल इसको चलिया बहुत अच्छे बेरी गुड चलिए अब क्या करोगे आप देखो बच्चा इसमें aqb और apb बराबर हैं बराबर है ना कौन-कौन aqb और apb बराबर है क्योंकि कौन q और कौन पी दोनों नब्बे हैं दोनों नब्बे हैं ना तो आप लिखो एंगल aqb aqb equal angle apb यह बराबर क्यों है लिखो दोनो नब्बे डिग्री है मतलब दोनों क्या है सरवांक समद्धूरी दोनों कोड़ बराबर है इसलिए दोनों क्या है बराबर है मैंने बराबर कर दिया चुकि दोनों नब्बे हैं यह भी नब्बे बना रहा है हांसे और यह भी क्या बना रहा नब्बे का कॉंड बना रहा है यह हो गया इसमें हम और एक चीज बराबर कर सकते हैं वो क्या है QAB ध्यान से देखो QAB मतलब यह कौण A जो है यह किसके बराबर है भाई यह PAB के बराबर है बाबू यह किसके PAB क्यों बराबर है क्यों बराबर है क्योंकि यह जो कौण A था यह दो पार्ट में बट गया है बीट से इसका बट वारा हो गया है तो भाई ये कोण और ये दोनों बराबर होगा ना चूकि बीच से कट गया बट गया दो पार्ट में बराबर है ना तो लिखो QAB इक्वल एंगल पी एवी ये बराबर क्यों है लिखो LVSECT LVSECT angle A हिंदी में लिख लो क्योंकि रेखा A हिंदी में लिख लो क्योंकि रेखा A कोड स्मद्व भाजित कर रही है क्योंकि रेखा यल कोंड ए को सम्दुभाजित करती है देखें इंगलिस में कुछ और भी ट्रांसलेशन किया है कि रन मौरा ने यल इजदा विस सेक्टर आफ एंगल ए विलकुल आप ऐसे भी लिख सकते हो यल इजदा विस सेक्टर आफ एंगल ए या फिर आप ऐसे लिख दो यल इजदा विस सेक्टर आफ इसलिए दोनों क्या है बराबर है इसमें हम एक और चीज़ कर सकते हैं बच्चा वह क्या है आपने यह देखा कि तिर्भूज भी या फिर आ क्यूबी और अपी भी या फिर ऐसे बोलो पी या दोनों में एक रेखा कॉमन एक बुजा इक बुजा कॉमन है कौन सी अरे भाईय यह यह बीच वाली बुजा कॉमन ले दोनों में अर 然后 की और थे मिये बराबर होजाएगी न लिखो AB equal AB ऐसा काहे है लिखो common है क्या है common है और क्या चाहिए सरवांगसम के लिए हमें दो कोन equal मिल गए एक भुजा equal मिल गई अब क्या हुआ हो गया ना काम यार हो गया ना लिखो क्या लिखोगे लिखो आता हा आता हा सिद्ध हुआ हुआ हाた सिद्ध होँ हिंदी मीट्यम कikes ना लिखेंगे आता नहीं थोंए सवर छे शलीओ ढंक से लिखो हो तो गया है फिलाल आं थोड़ा साजाथ देतेदें नीचे लिखो कि नीचे लिखो हुआ है a p b a p b a qb दोनों सरवांग सम्हें यह करना था ना लिखो आथा a pb cangreens a qb breakout में लिख लो कौन से रूल से हुआ है कौन से रूल से हुआ है बोलो कौन सा रूल लगा है a sa बीजेट हाकूर ने बताया है विल्कुल बच्चा लेकिन AAS लगा भाई क्या लगा बावू AAS क्योंकि हमने पहले दो एंगल बराबर किया फिर एक बुजा बराबर किया तो AAS एक कर सस्तार से लिख लो एंगल एंगल साइट से किसे एंगल एंगल साइट से ओके बिलकुल करण मअर्या नहीं राइट लिखा रिखकाए इसको लिख लिए आपने चलो इसको जल्दी से आप लोग स्क्रीन साट ले लिजी आपके पास 10 सिकेंड का टाइम है ओनली 10 सिकेंड जल्दी करिए लिए स्क्रीन साट चलो इसमें पार्ट और भी पूछ रहा था भाई साहब वह दूसरा पार्ट में इथर नीचे सटल कर दे गरता हूं यहां देखो कि इस पें सी च कर चीज और पूछ रहा था क्या कह रहा था की जो तो necessarily念 दिखां जो कि भूजा जो बीपी है ये बीक्यू के बराबर है इन दोनों को क्या कर रहा है इक्वल करने को कह रहा है त्यान से फिर से समझो कह रहा है ये भूजा बीक्यू ये इसके बराबर है इसको सिद्ध कर ये के बराबर है क्या कर ये प्रूब कर ये कि दोने इक्वल है कौन-कौन यह BP यानि B और P और B और Q दोनों इक्वल है इसको प्रूब करना है आप लिखो इसको कुछ नहीं करना है इस सिद्ध है यह BP इक्वल BQ Q है लिखो ब्रेकर्ड में लिखो by CP CP CT यह CP CT से क्या है बराबर है CP CT का मतलब जानते हो जो बच्चे इंट्रोडक्शन वारा पार्ट नहीं देखे बच्चा वो जरूर देख लें CP CT का मतलब जानते हो उसमें आपको बहुत सारे रूल पढ़ाये गए हैं जिसमें यह भी पढ़ाया गया है कि अगर कोई दो ट्राइंगल आपस में कैंगुरेंट हैं आपस में सरबांगसम हैं तो उनकी corresponding side equal होती है यानि दो सरबांगसम तिरभूज की जो संगत भुजायें होती हैं वो आपस में बराबर होती हैं समझ गए ना कि यानि दो सर्वांगसम तिरूज हमने सबह कर दिया यह है पहले इस का इंट्रॉड़सन पार्ट नहीं देख लें जादा कुईश्चन हम इसमें नहीं करवाते हैं हर दिन आपको आधे घंटे ही पढ़ाते हैं लेकिन जितने कुईश्चन करवाए जाए इनको बार बार रिपाइट मतलब रिपीट करो और अगें एंड अगें आफ रिपीट करो ठीक है किरन मौर्या आप इस नंबर पर किया जाएगा जिससे की वह टॉफ कर सकें कम से कम है ना तो बिल्कुल नहीं संकोच जो भी स्टूडेंट टॉब करेंगे या फिर जो भी स्टूडेंट फ़र्श नंबर पर आएंगे उनको पीबियर स्टूडेंट की तरफ से सरफ्राइज भी मिलेगा ये बात आपके लि करते हैं आप सभी चात्र जो भी नए जूड़े है इस नंबर पर वाटसप करें अपना नाम क्लास का नाम और जिले का नाम यानि नेम डिश्टिक नेम एंड क्लाफ नेम नेम डिश्टिक और क्लाफ नेम तीन चीज आपको लिखके भेजना है आपको गुरूप में लिखने के लिए आपको प्रेम पूर्बग बहुत बहुत धन्यवाद जो भी नए चात्र जुड़े हैं नीचे लाल कलर की बटन लिखा है सब्सक्राइब रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा है उस पर टेच करके चैनल को सब्सक्राइब करिए और बगल में घंटी का नि समिसरा जी बिल्कुल NCRT पैटन की किताब आप जानते हो कि नहीं सरकारी किताब है NCRT हर जगा मिलती है ठीक है सब्सक्राइब करते हैं UPC सब्सक्राइब करें अब फिर से आपको बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी इस वीडियो को इस सेशन को अपने साथियों में सेयर करिए उनको बताइए कि रात साथ बज़े से आपके लिए हर दिन फ्री लाइब कलास होती है हर रोज होती संडे को नहीं होती याद रखना संडे को चुटी होती है बार बार देखो वीडियो बैक करो फिर देखो जो चात्र नहीं समझ पाए वो वीडियो को पीछे करके फिर से देखें अभी लाइट में आगा वाच नाव वाच अगेन वाच अगेन क्लिक करके फिर से देखो